हलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं बोल्सकाय और मैं हूँ आपकी दोस्ट खुश्बू तिबबत का नाम तो आपने सुना ही होगा वैसे तो ये चीन का एक स्वायत छेतर है लेकिन कई लोग इसे देश भी मानते हैं ये चीन के दक्षिड पक्षिम में हैं और वो इसे अपने देश का हिस्सा मानते हैं क्यों आपको पता है कि तिबबत के उपर से हवाई जाज नहीं उड़ते हैं जी हाँ ये बिलकुल सच है दरसल इसके पीछे एक बेहदी खतरनाक सचाई चुपी है जिसके बारे में जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे तिबबत एक ऐसा छेतर है जिसकी भूमे मुख्यत उच पठारी है यहां के पठार दुनिया में सबसे उची हैं और इसे हिमाले परवत का घर भी माना जाता है समुद्र से काफी उचाई पर होने और विशालकाय परवस श्रंकलाओं से घिरा होने के कारण तिबबत को दुनिया की छट भी कहा जाता है तिबबत धर्ती की उन विशेश जगों में से एक है जहां विमान सेवा बहुत ही कम है दरसल उचाई पर होने के कारण इसके उपर से विमानों का उड़पाना लगपग असंभाव है इसी वजह से विमान तिबबत के उपर से नहीं उड़ती है अगर उड़े तो इससे जान को खत्रा भी हो सकता है विशेशग्यों की माने तो तिबबत दुनिया का सबसे कम दबाव वाला छेतर है इस छेतर में हवा की कमी है इसलिए एक विमान के लिए यहां उड़पाना संभव नहीं है अगर विमान यहां उड़े तो यात्रियों को अधिक समय तक ऑक्सिजन की जरुवत पड़ेगी जबकि विमान से जुड़े विशेशग्यों बताते हैं कि यात्रियों के लिए सिर्फ 20 मिनट तक ही ऑक्सिजन उपलब्द कराई जा सकती है विशेशग्यों के मताबिक तिबबत का वातवरण बाकी हवाई मारगों के तुल्ला में बेहदी अलग है माउंट एवरेश से नजदी की होने की कारण यहाँ जेट धाराएं तेजी से चलती है और एक विमान के लिए इतनी तेज गती की धाराओं का सामना कर पाना मौत को गले लगाने के बराबर है हलकी यहाँ हवाई पट्टी है लेकिन वो इतनी संकीड है कि अब तक दुनिया के कुछ ही पाइलेट यहाँ विमान उतार पानी में सफल हो पाएं है इस वीडियो में फिलाल इतना ही अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और इसी तरी के अन्य वीडियो के लिए जुड़े रहें हमारे साथ